HTML series के इस tutorial में हम देखेंगे कि हम Background Color कैसे चेंज कर सकते हैं। मेरे पास कोड डॉट HTML की फ़ाइल ओपन है और मैं नोटपैड प्लस प्लस यूज़ कर रहा हूँ। सबसे पहले हम डॉक्यूमेंट की टाइप डिक्लेयर करें जो कि हमारे पास HTML है। उसके बाद HTML टैग लगाएं। इसके बाद बॉडी का टैग यूज़ करें आप और बॉडी के टैग में आप मेंशन कर दें स्टाइल और उसमें Background Color मेंशन कर दें जो भी आप देना चाहते हैं। जैसे कि मैंने ये कोड यूज़ किया है एक कलर देने के लिए, और उसके बाद आप सेमी कॉलन यूज़ करें। नेक्स्ट हम एक हेडिंग और एक पैराग्राफ भी ऐड कर लेते हैं। ये फॉर एग्जांपल मैंने एच वन हेडिंग ऐड कर ली एक और एक पैराग्राफ ऐड कर लेते हैं। दिस इज़ अ पैराग्राफ. ये ऐड करने के बाद आप बॉडी का टैग क्लोज़ कर दें और फिर HTML का टैग भी क्लोज़ कर दें और इसे आप सेव कर लें। अब आप कोड डॉट HTML की फ़ाइल पर डबल क्लिक करें। ये हम देख सकते हैं कि इसका Background Color चेंज हो गया और ये जो हमने हेडिंग ऐड की थी वो आ गई और ये पैराग्राफ आ गया। HTML series के इस tutorial में हमने देखा कि हम Background Color कैसे चेंज कर सकते हैं। इस HTML series में हम मज़ीद tutorial को ऐड करते रहेंगे। आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें। Thanks for watching.